हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपका अपने चैनल पर। टीयू की समस्याएं जो हैं वो कम होने का नाम नहीं ले रही हैं। लगातार पेपरों में AKTU की जो counseling है जो लेट हो रही है, जिसका अभी तक कोई अता पता नहीं है। पेपर की हेडलाइन बना हुआ स्क्रीन पर आप देख रहे हैं, यूपी के 300 इंजीनियरिंग कॉलेजों पर सेशन शून्य होने का खतरा है। इसलिए कहीं भी, भी एडमिशन लेने से पहले आप ज़रूर उस कॉलेज के बारे में, उस कोर्स के बारे में चेक कर लीजिएगा, क्या वो AICTE से अप्रूव्ड है कि नहीं। ना केवल प्राइवेट बल्कि गवर्नमेंट इंजीनियरिंग कॉलेज भी जो है वो इन समस्याओं से जूझ रहे हैं। आपको कारण वही पता है कि AKTU ने जो नए कोर्सेज़ के लिए, नए सी कॉलेजेस के लिए जो रजिस्ट्रेशन होता वो नहीं कराया, उसकी लेट जो, जो लेट हो गया, लेट होने के बाद हाई कोर्ट में याचिका दी, हाई कोर्ट ने उनकी याचिका को रद्द कर दिया और अब AKTU ये कह रहा है कि मैं सुप्रीम कोर्ट जाऊंगा, लेकिन सुप्रीम कोर्ट जाएंगे, जाएंगे और उसके बाद उसका जो भी है, जो भी रिज़ल्ट है वो आएगा, लेकिन उसके पहले सेशन जो है वो जो है बहुत लेट होता जा रहा है। counseling की प्रक्रिया अभी तक स्टार्ट नहीं हुई, आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। यही यहाँ पर दिया हुआ है कि मदन मोहन मालवीय University, गोरखपुर, एचबीटी, कानपुर को छोड़ करके उत्तर प्रदेश के किसी भी सरकारी या निजी इंजीनियरिंग कॉलेज, मैनेजमेंट कॉलेज में औपचारिक तौर पर एडमिशन नहीं हो रहे। डायरेक्ट एडमिशन जो इंस्टीट्यूट ले रहा है वो ले रहा है, लेकिन वहाँ पर फीस स्ट्रक्चर को आप लोग ज़रूर चेक कर लीजिएगा, क्योंकि यूनिफॉर्म के नाम पर, कई चीज़ों के नाम पर जो निजी कॉलेज होते हैं वो एक्स्ट्रा फीस ले रहे हैं। यह भी एक समस्या है। वहीं दूसरी ओर जिन संस्थानों में AICTE से नए कोर्स को मंजूरी ली ली और पुराने कोर्स बंद करने का फैसला लिया है, सीटें घटाने और बढ़ाने का फैसला कर लिया है, वह सब बेमतलब साबित हो रहा है, क्योंकि AKTU की ओर से इस संबंध में कोई भी फैसला नहीं लिया गया है। तो ये जो वीडियो इसको डालने का यही मेन मकसद है कि अगर आप किसी भी कॉलेज में एडमिशन ले रहे हैं AICTE अप्रूव्ड में, तो पहले चेक कर लीजिएगा कि ये कोर्स, ये कॉलेज जो है वो अप्रूव्ड है कि नहीं, उसके बाद ही एडमिशन लीजिएगा, अदरवाइज डिग्री जो आपकी वैलिड नहीं मानी जाएगी। क्या कॉलेज के पास मान्यता नहीं है फिर भी एडमिशन ले रहे हैं। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि सम्मता मिलने के आस में ज़्यादातर निजी संस्थानों ने एडमिशन ले लिया, स्टूडेंट ने फीस भी जमा कर दी है, कई कॉलेज में पढ़ाई भी शुरू होगी। अगर ऐसी सम्मता नहीं मिली तो कॉलेजों के साथ छात्रों के सामने भी बहुत बड़ी समस्या आ जाएगी। प्राइवेट ही नहीं सरकारी कॉलेजों पर भी खतरा बन रहा है, क्योंकि सीटें फुल नहीं हो रही है और लास्ट ईयर भी यही हुआ था, तो कई गवर्नमेंट कॉलेजेस में भी सीटें जो है खाली हो गई। किन कोर्सों पे होगा असर, तो यहाँ पर देखिए लिखा है B Tech, B dash, B Arch, M B A, B H M T C के अन्य कई कोर्स शामिल है। AICTE की ओर से सम्मता की तारीख 31 जुलाई तय की थी। देश भर के विश्वविद्यालय इस डेडलाइन को फॉलो कर रहे हैं, लेकिन AKTU इस मामले में अक्सर पिछड़ जाता है। बीफार्मा का इसका असर नहीं पड़ेगा, क्योंकि बीफार्मा की जो रजिस्ट्रेशन की डेट है वो 30 सितंबर रखी गई है। तो फाइनली अगर आप AKTU से संबंध किसी भी कॉलेज में एडमिशन ले रहे हैं तो पहले जान लीजिएगा कि वो कोर्स, वो इंस्टीट्यूट AICTE अप्रूव्ड है कि नहीं, उसके बाद ही वहाँ कोर्स लीजिएगा। तो this is the latest update. For more update keep watching, subscribe the channel, press bell icon and join Telegram channel. Thank you very much.